तो बेटा हमारा नेक्स्ट टॉपिक है न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बीइंग, और इसी का जो दूसरा नाम है वो है बेटा Human Digestive System. तो Human Digestive System के अंदर हम क्या करते हैं, हम फूड को डाइजेस्ट करते हैं, या फिर कह सकते हो एक कॉम्प्लेक्स जो मॉलिक्यूल है उसको एक सिंपल मॉलिक्यूल के अंदर क्या कर देते हैं बेटा, ब्रेक कर देते हैं। तो जब हम फूड कंज्यूम करते हैं उस फूड के अंदर कार्बोहाइड्रेट भी होते हैं, उस फूड के अंदर फैट्स भी होते हैं और उसके अंदर जो है प्रोटीन्स भी होते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं बेटा, जो कार्बोहाइड्रेट्स जो हैं उनको हम ब्रेक करते हैं किसके अंदर बेटा, ग्लूकोज के अंदर। और जो फैट्स हैं उनको हम ब्रेक करते हैं बेटा फैटी एसिड एंड ग्लिसरॉल के अंदर। और जो प्रोटीन है बेटा उसको हम ब्रेक करते हैं किसके अंदर, एमिनो एसिड के अंदर। और यहाँ पर ये जो प्रोसेस शुरू होता है बेटा, ये कहाँ से शुरू होता है, ये शुरू होता है माउथ से। तो ये हमारे पास एक डायग्राम। तो सबसे पहले जो फूड है वो कहाँ पर आता है बेटा, माउथ के अंदर। और माउथ के बाद वो कहाँ पर जाता है बेटा, oesophagus के थ्रू स्टमक के अंदर चला जाता है बेटा। और स्टमक के बाद वो जो फूड है वो कहाँ पर आता है बेटा, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। और स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद कहाँ पर आता है बेटा, जो है लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर। और उसके बाद जो है एनस के थ्रू उसको हम क्या कर देते हैं बेटा, एक्सक्रीट कर देते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बेटा यहाँ पर माउथ की। तो यदि आपसे पूछा जाए कि जो डाइजेशन का प्रोसेस है वो कहाँ से शुरू होता है बेटा, तो डाइजेशन का जो प्रोसेस है वो माउथ से शुरू होता है, क्योंकि सबसे पहले जो हम ब्रेक करते हैं फूड को कहाँ पर करते हैं बेटा, माउथ के अंदर। तो हमारा जो डाइजेशन का प्रोसेस है वो कहाँ से शुरू होता है बेटा, माउथ से। तो यहाँ पर जो माउथ का काम क्या होगा बेटा, इनटेक ऑफ फूड। इसके बाद जो टीथ है उनका काम क्या होगा, च्युइंगम, या फिर कह सकते हो बेटा यहाँ पर जो है ग्राइंडिंग ऑफ फूड। इसके बाद टंग का क्या काम होगा बेटा, ये क्या करेगी, रोलिंग ऑफ फूड और टेस्टिंग ऑफ फूड। और उसके साथ साथ ये क्या करेगी बेटा, पुशिंग जो है डाउन द फूड। तो oesophagus के अंदर जो है फूड को फोर्स करने का या पुश करने का काम किसका होगा बेटा, टंग का होगा। इसके बाद यहाँ पर क्या होता है बेटा, सलाइवरी ग्लैंड। तो ये कहाँ पर होता है सलाइवरी ग्लैंड, ये होता है बेटा माउथ के अंदर। अब ये क्या करता है बेटा, ये सिक्रीट करता है एंजाइम्स, जिसका नाम क्या है बेटा, एक तो सलाइवा और दूसरा क्या है यहाँ पर mucus. तो सलाइवा जो है ये क्या काम करेगा बेटा, सलाइवा जो है वो स्टार्च को किसके अंदर बदल देगा, शुगर के अंदर बदल देगा। अब ये स्टार्च क्या है बेटा, ये कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है, या फिर कह सकते हो ये क्या है बेटा, कार्बोहाइड्रेट है। और इसको ये किसके अंदर चेंज कर रहा है, जो है शुगर के अंदर। तो शुगर क्या है, एक तरह से आप कह सकते हो जो है ये ग्लूकोज है। तो एक कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल को माउथ के अंदर ही क्या कर दिया जाता है बेटा, ब्रेक कर दिया जाता है किसके अंदर, सिंपल मॉलिक्यूल के अंदर, या फिर कह सकते हो कार्बोहाइड्रेट की जो डाइजेशन है वो कहाँ पर शुरू होता है बेटा, माउथ के अंदर ही शुरू हो जाता है। उसके बाद फूड कहाँ पर चला जाता है बेटा, oesophagus में। तो oesophagus के थ्रू फूड जो है वो कहाँ पर चला जाता है बेटा, स्टमक के अंदर।
अब ये जो oesophagus है एक्चुअल में ये क्या है बेटा, एक फूड पाइप है। तो यहाँ पर हम फिगर में देखेंगे तो ये हमारे पास क्या है, ये oesophagus. तो इसमें ये कुछ इस तरह की क्या होगी बेटा, यहाँ पर इसकी स्ट्रक्चर होती है। अब इसको हम क्या बोलते हैं बेटा, इसी को हम बोलते हैं फूड पाइप। तो जब यहाँ पर फूड जब इस पाइप के अंदर आता है तो ये क्या करती है बेटा, यहाँ से कॉन्ट्रैक्ट होती है और इधर से क्या करेगी बेटा, ये एक्सपेंड करेगी। फिर उससे नेक्स्ट सेकेंड में क्या करेगी, दोबारा से क्या करेगी बेटा, यहाँ से कॉन्ट्रैक्ट करेगी और इधर से क्या करेगी, एक्सपेंड करेगी। तो इस तरह से क्या करेगी बेटा, फूड को जो है स्टमक तक लेकर जाएगी। तो इस जो मूवमेंट है, इस मूवमेंट को हम क्या बोलते हैं बेटा, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट बोलते हैं। इसके बाद फूड कहाँ पर चला जाता है बेटा, हमारा स्टमक के अंदर। अब स्टमक के अंदर क्या होता है, स्टमक के अंदर होते हैं बेटा यहाँ पर जो है गैस्ट्रिक ग्लैंड। तो ये कहाँ पर होते हैं बेटा, ये स्टमक के अंदर होते हैं। और ये क्या जो है सिक्रीट करते हैं, ये सिक्रीट करेंगे जो है गैस्ट्रिक जूस। जो गैस्ट्रिक जूस होता है इसके अंदर तीन तरह के एंजाइम्स होते हैं बेटा। एक तो होता है यहाँ पर जो है pepsin, दूसरा होगा hcl और तीसरा होगा mucus. अब यहाँ पर इससे पहले जो हमने पढ़ा था बेटा, माउथ के अंदर जो है स्टार्च जो है वो किसके अंदर चेंज हो जाता है बेटा, स्टार्च जो है वो शुगर के अंदर चेंज हो जाता है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो कार्बोहाइड्रेट है उसका डाइजेशन जो है माउथ के अंदर ही क्या हो जाता है, शुरू हो जाता है। अब स्टमक में जब फूड आता है तो वहाँ पर क्या होता है, उसमें pepsin और hcl और mucus क्या होता है बेटा, रिलीज होता है। अब ये जो hcl है बेटा, ये क्या करेगा, ये जो मीडियम है इसको क्या बना देगा बेटा, एसिडिक बना देगा। एसिडिक क्यों बनाएगा, ताकि ये जो pepsin जो आपका ये जो एंजाइम्स है ये क्या करे बेटा, ये एक्टिव हो सके। तो इसके लिए क्या चाहिएगा बेटा, हमारा जो मीडियम हो कैसा होना चाहिए, एसिडिक होना चाहिए। उसके बाद जो mucus है वो क्या करेगा बेटा, क्योंकि hcl जो है वो क्या होता है बेटा, एसिड, तो वो हमारी जो इनर लाइनिंग जो है स्टमक की उसको कोई जो है हार्मफुल इफेक्ट ना डाले, तो mucus क्या करता है बेटा, उसकी इनर लाइनिंग को क्या करेगा, ये प्रोटेक्ट करेगा। अब यहाँ पर ये जो pepsin है ये किसका डाइजेशन करेगा बेटा, ये करेगा प्रोटीन का। किसका डाइजेशन करेगा, ये प्रोटीन का। अब यहाँ पर जो है फूड हमारा कहाँ पर चला जाएगा बेटा, इसके बाद इसके बाद फूड चला जाएगा हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। अब स्टोम जो है स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर कुछ एंजाइम जो है यहाँ पर भी क्या होंगे बेटा, जो है इसमें ऐड होंगे, जो कि आपका क्या होंगे बेटा, इंटेस्टाइनियल जो है एंजाइम्स। अब ये जो इंटेस्टाइनियल एंजाइम जो है ये क्या करेंगे बेटा, ये कन्वर्ट करेंगे किसको, ये कन्वर्ट करेंगे बेटा कार्बोहाइड्रेट को किसके अंदर, ग्लूकोज के अंदर। फैट को ये कन्वर्ट करेंगे फैटी एसिड एंड ग्लिसरॉल के अंदर, और जो प्रोटीन है उसको ये चेंज करेंगे किसके अंदर बेटा, एमिनो एसिड के अंदर। अब जो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर क्या होता है बेटा, यहाँ पर एक वीली लाइक स्ट्रक्चर होता है। क्या होता है, वीली लाइक स्ट्रक्चर, या फिर कह सकते हो बेटा ये कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होगा बेटा यहाँ पर। ये हमारे सपोज स्मॉल इंटेस्टाइन है तो इसमें कुछ इस टाइप के क्या होंगे यहाँ पर स्ट्रक्चर होंगे, ठीक है ना। अब ये ऐसे स्ट्रक्चर क्यों होते हैं बेटा, ताकि ये फूड में से ज़्यादा से ज़्यादा न्यूट्रिशन को क्या कर सके। जब फूड यहाँ से क्या करेगा बेटा, जाएगा, क्योंकि इनका एरिया ऑफ एब्जॉर्प्शन क्या है, ज़्यादा है, तो ये ज़्यादा से ज़्यादा फूड में से न्यूट्रिशन को क्या कर लेगा बेटा, एब्जॉर्ब कर लेगा। अब यहाँ पर हमने समझना है कि जो स्मॉल इंटेस्टाइन में है उसमें कौन कौन से एंजाइम जो है वो सिक्रीट होते हैं। तो सबसे पहला यहाँ पर जो है लीवर से इसमें ऐड होता है बेटा क्या, बाइल। और बाइल जो है ये क्या, बाइल जूस इसको हम बोलते हैं। तो बाइल जूस के अंदर क्या होता है बेटा, बाइल जूस के अंदर एक एंजाइम होता है जो कि क्या करता है बेटा, लार्ज फैट ग्लोबल जो है उनको ये स्मॉल फैट के अंदर क्या कर देगा बेटा, चेंज कर देगा। मतलब जो बड़े बड़े जो है आपके फैट के मॉलिक्यूल हैं उनको छोटे छोटे जो है फैट के मॉलिक्यूल के अंदर क्या कर देगा बेटा, ब्रेक कर देगा। और इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं बेटा, एमल्सिफिकेशन बोलते हैं। इसी प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, एमल्सिफिकेशन बोलते हैं। इसके बाद यहाँ पर कुछ एंजाइम जो है वो कौन सिक्रेट करता है बेटा, पेनक्रियाज। तो पेनक्रियाज क्या रिलीज करेगा बेटा यहाँ पर, पेनक्रिएटिक जूस। तो पेनक्रिएटिक जूस जो होता है उसके अंदर क्या होता है बेटा, ट्राइप्सिन। क्या रिलीज करेगा ये, ट्राइप्सिन एंड lipase. अब जो ट्राइप्सिन है वो क्या करेगा बेटा, प्रोटीन को जो है चेंज करेगा किसके अंदर, पेप्टोन्स के अंदर। और lipase क्या करेगा बेटा, ये फैट जो है उसको ये चेंज कर देगा किसके अंदर, लिपिड्स के अंदर, या फिर कह सकते हो फैटी एसिड के अंदर। तो यहाँ पर जो है स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर एक तो हमारा जो डाइजेशन है वो एक्चुअल डाइजेशन कहाँ पर होता है बेटा, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर होता है। और दूसरा हम कह सकते हैं यहाँ पर जो एब्जॉर्प्शन ऑफ न्यूट्रिशन जो है वो भी कहाँ पर होता है बेटा, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर होता है। इसके बाद है बेटा लार्ज इंटेस्टाइन। लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर क्या होता है बेटा, absorption of excess of water. यदि एक्सेस ऑफ वाटर यहाँ पर क्या होता है बेटा, एब्जॉर्ब हो जाता है। और जो रेस्ट ऑफ द मटेरियल बचता है या जो वेस्ट मटेरियल बचता है वो हमारा रिमूव हो जाता है या एक्सक्रीट हो जाता है किसके थ्रू, एनएस के थ्रू एक्सक्रीट हो जाता है। तो एक बार इस डायग्राम से दोबारा इसको समझते हैं बेटा। सबसे पहले फूड कहाँ पर आता है बेटा, माउथ के अंदर। तो डाइजेशन की जो स्टार्टिंग होती है वो माउथ के अंदर होती है बेटा। उसके बाद जो है यहाँ पर सलाइवरी ग्लैंड जो है वो क्या सिक्रीट करता है बेटा, ये एक mucus सिक्रीट करेगा। और क्या सिक्रीट करेगा बेटा, ये जो है सलाइवा सिक्रीट करेगा। और सलाइवा क्या करेगा बेटा, ये सलाइवा जो है वो स्टार्च को शुगर के अंदर क्या कर देगा बेटा, चेंज कर देगा। अब यदि हम बात करें तो कार्बोहाइड्रेट का जो डाइजेशन है वो कहाँ पर शुरू हो जाता है, माउथ के अंदर शुरू हो जाता है।
उसके बाद जो है हमारा फूड जो है oesophagus के थ्रू किस में जाता है बेटा, स्टमक के अंदर। तो oesophagus के अंदर जो है यहाँ पर जो मसल है वो क्या करती है बेटा, कॉन्ट्रैक्ट और एक्सपेंड करती है, जिसकी वजह से फूड हमारा किसके अंदर आ जाता है बेटा, यहाँ पर स्टमक के अंदर आ जाता है। अब स्टमक के अंदर क्या होता है बेटा, यहाँ पर जो है गैस्ट्रिक जूस क्या होते हैं बेटा, रिलीज होते हैं, जिसके अंदर जो है तीन टाइप के जो है यहाँ पर इंजाइम्स यहाँ पर मिलेंगे, जिसमें हम hcl की बात करेंगे, mucus, और तीसरा यहाँ पर जो रिलीज होता है बेटा वो होता है pepsin. तो जो hcl है बेटा वो एसिडिक मीडियम बना देगा, और pepsin क्या करेगा बेटा, प्रोटीन को डाइजेस्ट करेगा, और mucus क्या करेगा, ये इनर लाइनिंग जो है उसको क्या करेगा, प्रोटेक्ट करेगा। स्टमक के बाद जो फूड है फिर वो कहाँ पर चला जाता है बेटा, यहाँ पर स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। अब स्टोम स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर जो है लीवर जो है वो क्या रिलीज करेगा बेटा, बाइल जूस, और बाइल जूस क्या करेगा, जो हैवी फैट है उनको छोटे छोटे पार्ट्स में क्या कर देगा, ब्रेक कर देगा, और इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, एमल्सिफिकेशन बोलते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो है पेनक्रियाज भी यहाँ पर कुछ एंजाइम्स क्रिएट करेगा, जैसे हमने पढ़ा बेटा जो है ट्राइप्सिन या फिर जो है lipase, जो कि ट्राइप्सिन क्या करेगा बेटा, ट्राइप्सिन जो है वो प्रोटीन को डाइजेस्ट कर देगा, और lipase जो है वो फैट को क्या कर देगा बेटा, डाइजेस्ट कर देगा। तो कार्बोहाइड्रेट की जो डाइजेशन है वो कहाँ पर शुरू होती है बेटा, माउथ के अंदर। उसके बाद यहाँ पर जो है फैट जो है उसको ब्रेक डाउन कहाँ पर किया जाता है, जो है लीवर के अंदर। प्रोटीन की डाइजेशन कहाँ पर शुरू हो जाती है, स्टोमक के अंदर। और जो है स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर क्या होती है बेटा, यहाँ पर जो कंप्लीट होता है प्रोसेस डाइजेशन का वो कहाँ पर होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। और जो एब्जॉर्प्शन भी होती है वो भी कहीं पर कहाँ पर होती है, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। और यहाँ पर जो है बेटा विली लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, है ना, जो कि आपके एक फिंगर लाइक स्ट्रक्चर हम कह सकते हैं, जो कि क्या करते हैं यहाँ पर एब्जॉर्ब करते हैं किसको, न्यूट्रिशन को, किस में से, स्मॉल इंटेस्टाइन में से। अब उसके बाद जो फूड है वो कहाँ पर चला जाता है बेटा, लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर। अब लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर क्या होता है बेटा, वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है। उसके बाद जो फूड है वो एनएस के थ्रू क्या हो जाता है बेटा, हमारा एक्सक्रीट हो जाता है। तो यहाँ तक था हमारा क्या, Human Digestive system.